अना दर लेटेस्ट वर्जिस ओल्डर सपोर्ड रेजिस्टन मतलब जितना ज्यादा पहले वाला होगा जैसे मैंने आपको अभी बता है कि लेट सपोर्ज हम इंट्राडि ट्रेडिंग कर रहे हैं आज सुबह को हम देख रहे हैं आज सुबह को gap up हुआ और हम देख रहे हैं कि कौन सा resistance become support काम कर सकता है तो yesterday के second half वाला ज्यादा बेटर काम कर सकता है अगर second मालब एक दिन पहले के second half वाला अगर एक दिन पहले के second half वाला नहीं है तो first half वाला ज्यादा बेटर काम कर सकता है तो एक दिन पहले का second half and दो दिन पहले का second half से better एक दिन पहले का second half वाला काम करेगा मत्तब जादा पुडाना न, जितना जल्द वाला होगा, उतना बेटर काम करेगा इसके पीछे का लॉजिक है, जो लोग ट्रैप हुए, वो थोड़ी 4-5 दिन, 15 दिन बैठे ही रहेंगे कि हाँ यार, ब्रेक इन पर आजा तो निकलो, आखिर कहीं न, कहीं वो निकल गए होंगे, वो थोड़ी इतना डाइम इंतिजार करेंगे, जितना जल्दी, रेजिस्टरंस बिकम सपोर्ट पर पर प्राइज आ रही है, उतना ज्यादा बेटर काम करेगा, जितना लेट प्राइज आएगी, उतना काम करने के चांस नहीं है, हमारा रीसेंटली, आप्शन का सेशन हुआ था, रहीट, निफ्टी और बैंक निफ्टी में, निफ्टी और बैंक निफ्टी का एवरी डे हमारा मॉर्णिंग में सेशन होता है, जो सिर्फ आप्शन में जो लोग इन्रोल्ड हैं, उनहीं के लिए होता है, रहीट, एक दिन पहले वाला इस तरीके से रिजिस्टन्स था ठीक है और दो दिन पहले वाला इस तरीके से रिजिस्टन्स था ठीक है अब प्राइज ने ये दोनों लेविल को या तो बड़ी कैंडल या गैप के साथ ब्रेक किया था मुझे ऐसे ध्यान पे आ रहा है कि गैप के साथ चायद किया था ठीक है और suppose price यहाँ पर gap up होई थी suppose मैंने उनको एक line कही थी कि ये काम करेगा इसके comparison में ये ज़्यादा काम करेगा right this was my line okay what was the logic behind this दो logics है एक तो यहाँ पर तीन बार resistance लिये है तो obviously इसके support लेने के chance ज़्याद है resistance become support और यहाँ पर दो ही points है एक ये logic और दूसरा कि जितना latest resistance become support मतलब latest वाला ज़्यादा काम करेगा पुडाने से अब market यहाँ पर current market price ये है तो सबसे पहला मतलब पहला मतलब ऐसा नहीं कि यहाँ पर पहला कौन सा आ रहा है पहला मतलब latest वाला resistance कौन सा था latest मतलब कल का यहाँ आज का ही first half का whatever right so intraday case आप से अगर मैं बता हूँ तो आज का ही first half का कौन सा है यहाँ कल का second half का कौन सा है वो latest हुआ तो यह कल का था और यह पढसो का था ठीक है तो मैंने उनको कहा कि यह कल वाला है ना एक तो यह कल वाला है और दूसरे यह तीन pointers है तो इसके काम करने के chances जा रहे है ठीक है और यहाँ पर price आई थी यह resistance become support को काम नहीं किया और यह resistance become support से हवा में उठते चली गई price and literally members were shocked कि यार यह क्या point बताई और यहीं से सीधा ओडने लगी थी price मत्तब यह resistance become support काम नहीं किया था यह वाला काम किया था logic के है इसके पीछे logic simple है guys यह दो दिन तक थोड़ी रुके रहेंगे break-win पे निकलने के लिए लेकिन कल वाले रुके रह सकते हैं break-win पे निकलने के लिए okay so understand support become resistance resistance become support के जो pointers है ना more time-tested वाला ज़्यादा काम कर सकता है less time-tested आले से यह सब practically काम आता है practically कैसे अब मैं आपको practically भी बताऊंगा दिखाऊंगा okay